हालो गाईज, वेलकम टू विकिस्टुटरियल्स और आज हमनों करने वाले हैं फ्लेमिंगो बुक से चैप्टर नंबर 6 जिसका नाम है पोएट्स एन पैनकेक्स और इसके ऑथर है अशोका मित्रन ठीके सबसे पहले अपाउटड ऑथर को पढ़ लेते हैं लिखा हुआ है यह हमारे वह एक तमिल राइटर रेकांट्स इस एर्स एड जेमनी स्टुडियोज इन इस बुक माई इर्स विद बॉस तो यह जब वो जेमनी स्टुडियोज में काम करते थे अशोका मित्रन तो उन्होंने तब का अपना एक्स्पिडियेंस शेयर किया हुआ है अपने चीज पर बताया गया है उनके बुक में माई इयर्स विद बॉस तो यहां से आपको याद क्या रखना है कि वह जेमनी स्टुडियोज में काम करते थे अब आगे रेखते हैं दा जेमनी स्टुडियोज लोकेटेट इन चैन्नाई वह सेट अप इन नाइटीन फॉटी तो य यह आपको याद रखना है और इस जेमनी स्टुडियोज का सेट अप कब किया गया था 1940 में तो यह भी आपको याद रखना है इट वस इट वाज वन अप दे मोस्ट इंफ्लूएंशियल फिल्म प्रोडूशिंग और्गनाइजेशन अफ इंडिया इन अर्ली डेस ऑफ इं कीजिए कि जेमनी स्टुडियोज के फाउंडर कौन थे ऐसेस वासन इस्टूरी में उनको बॉस बोलके बुलाया गया है तो जब भी इस्टूरी में बॉस का जिकर होगा तो आपको समझ जाना है कि वहापे बॉस कौन है ऐसेस वासन जी है तो अभी तक दो बात आपको या आपको पता है अशोका मित्रन जी इस जेमनी स्टूडियोज में काम करते थे और उनका काम क्या था तो काट आउट निउस्पेपर क्लिपिंग्स ओन वाइट वाइट वाइटी अपर से उनको एक आर्टिकल काटके निकालना होता था क्लिपिंग्स निउस्टूपर क्लिपिंग्स काटके निकालना होता था और इसको एक फाइल में इस्टूर करके रखना था यही उनका काम था जेमनी स्टूडियोज में अपर यही उनका काम काफी छोटा सा था इनसिग्निफिकेंट काम था लेकिन जेमनी फैमली जेमनी स्टूडियो में जितने भी लोग थे सबसे ज्यादा इनफॉर्म्ड लोगों में से यही थे अर्शोका मित्रन जी काफी knowledge था इनके पास क्योंकि यह newspaper पढ़ते थे और आर्टिकल्स काटते थे तो उनका information काफी बढ़िया था the following is an excerpt from his book my years with boss तो उनका जो यह book है my years with boss उस book में से एक छोड़ा सा पार्ट निकालके आज का स्टोरी है हमारा तो उसी स्टोरी को उस पढ़ने वाले हैं यह स्टोरी छोड़ा सा पार्ट है इस book का my years with boss तो फिलाल यह about the author में से आपको दो ही बात याद रखना है कि जैमिनी स्टोडियोज लोकेट है चेंड़ी में जिसका ओर नाम था मदरास यह सेट अप किया गया था 1940 में और इसका फाउंडर थे SS वासन और author का का काम था to cut out newspaper clippings on a wide variety of subjects and store them in files यह उनका काम था तो आया अभी स्टोरी को शुरू करते हैं लिखा हुआ है pancake was the brand name of the makeup material that Gemini Studios bought in truckloads तो pancake जो word है इस word का मतलब होता है कि वो एक brand name था एक brand का name था of the makeup material एक makeup समान हुआ करता था और उस makeup समान का brand था pancake that Gemini Studios bought in truckloads और यह makeup का समान Gemini Studios बहुत भाड़ी मात्ता में खड़िती थी ट्रॉक्लोड मतलब large amount ठीक है Greta Garbo must have used it, Miss Gohar must have used it, Vajanti Mala must also have used it but Rati Agnihotri may not have even heard of it तो यहाँ पर लेखा कुछ actresses का नाम लेते हैं सबसे पहले actress है Greta Garbo example देते हैं कि उन्होंने भी इस makeup समान को यूज किया होगा pancake को यूज किया होगा pancake तो brand का नाम है तो यह यूज किया होगा उन्होंने इस brand का समान Miss Gohar must have used it Greta Garbo जहें नीचे footnote में लिखा हुआ है वह Swedish actress थी Miss Gohar ने भी इसको यूज किया होगा फिर वैजन्ती माला must also have used it यह Miss Gohar और वैजन्ती माला यह सब इंडियन actress है और जो Greta Garbo होथ है वह Swedish actress है लेकिन रती अगनी होत्री जो है उन्होंने इस brand का नाम हो सकता है इस बिल्डिंग के upstairs में उपर वाले floor में क्या था make-up department था ठीक है उस पूरे building में तो क्या था Gemini Studios बना हुआ है तो उस building का सबसे उपर वाले में क्या था make-up department था और वो जो building जो था माना जाता था कि वह एक समय में Robert Clive का stable हुआ करता था stable मतलब ऐसा जगा ऐसा बिल्डिंग जहां पर घोरो को रखा जाता हो horses को रखा जाता हो उसको बलते इस्टेवल और आपने हिस्ट्री पर आप तो Robert Clive सर का नाम तो सुना ही होगा एक British soldier थे यह तो इनका stable हुआ करता था वह building तो वही building आज जेमिनी स्टूडियोज बना हुआ है और उस building के आप स्ट्रेट में क्या है मेकप डिपार्टमेंट है उमिट करते हैं को यहां तक clear होगा अब आगे बढ़ते हैं a dozen other buildings in the city were said to have been his residence और ऐसे ही building जैसा कि जेमिनी स्टूडियोज है वैसे कई सारे building, there is no building उस city में मतलब चन्ने सिटी में या फिर मदरास सिटी में बुला दता कि उनका ही था वो उनका घर हुआ करता था for his brief life and even a briefer stay in madras Robert Clive seems to have done a lot of moving तो उनका छोटे से समय में छोटे से जीवनकाल में और और भी छोटे समय में जब वो मदरास में रहते थे बहुत कम समय के लिए मदरास में रहे Robert Clive, Robert Clive ने उसी कम समय में क्या कर लिया have done a lot of moving, वो काफी ज़धा travel करते थे besides fighting some impossible battles in remote corners of India और इसके अलावा वो कुछ बहुत ही भेंकर भेंकर यूद भी किये थे वो जीते थे and marrying और उसी वो कम समय में उन्होंने साधी भी कर लिया था किससे a maiden, maiden मतलब an unmarried girl ठीक है जिसका साधी ना हुआ हूँ ऐसा लड़की से उन्होंने साधी भी किया था कहां पे साधी किया था in St. Maddox Church in Fort St. Church in Madras इस जगह पे उन्होंने साधी किया था तो देखिए आप यहां पे Madras का जीकर हुआ है तो आप समझ गए होंगे अब आगे continue करते हैं the makeup room had the look of a hair cutting saloon with lights at all angles around half a dozen large mirrors तो वह जो makeup department था उपर में, building का उपर में makeup department था वह पे जो makeup room था तो वह makeup room देखने में ठीक एक hair cutting saloon जैसा दीख रहा था वो जहां पे lights लगे हुए थे हरेक एंगल से और half a dozen large mirrors लगभग 6-7 cc लगे हुए थे उस room में there were all incandescent lights, incandescent lights जल रही थी incandescent lights क्या होता है जैसे पुराने जवाने के बल्व होते थे आप picture में देख पार होंगे इसमें से yellow light निकलता है काफी जारा heat भी छोड़ता है यह तो उस टाइप के light stage पर जलते थे room में जलते थे so you can imagine the fearing misery of those subjected to makeup तो आप imagine कर सकते है कि कितना दुख बरदास करना पड़ता होगा उन लोगों को जो लोग अपने से चेरे पर makeup करवाते होंगे काफी दुख उनलों के जहना पड़ता था दुख कैसा कि जब incandescent lights जब उनके ठीक चेरे के सान में जब जलता हो और आसपास 6-7 CC भी हो तो से reflection भी होके सब चेरा पर ही आ रहा होगा तो काफी ज़्यदा हीट उनको बड़ास करना पड़ता था ठीक है उमिद करता है को यह तक क्लियर होगा यहां पर जो word of theory इसका मतलब होता है red hot काफी ज़्यदा गरमी उनको बड़ास करता पड़ता था जो लोग पहले एक बंगाली हुआ करता था जो बाद में जाके काफी ज़्यदा फेमस हो गया who became too big for a studio काफी ज़्यदा फेमस हो गया और वो इस्टूडियो छोड़के दुर्सरे जगा चला गया था कि वह और वी ज़्यदा अपना लाइफ में तरक्की कर पाए तो उसलिए उसने ज यह कौन था एक धरवार कनाडिका एंड आंध्रा मद्रास इंडियन क्रिष्चन एंड एंगलो बर्मीस एंड यूजवल लोकल तमिल्स यह सब लोग मिलके उस महराश्चिटियन का हेल्प करते थे मेक अप डिपार्टमेंट में ठीक है उमीद करते हैं यहा तक क्लियर होग और नेशनल इंटिग्रेशन तो आप देख पा रहे हैं कि वह जो जेमिनी स्टूडियोस था और उसका जो मेक अप डिपार्टमेंट था मेक अप डिपार्टमेंट में हर रिजन से लोग थे वहाँ पर इंडिया के हर एक रिजन से वहाँ पर लोग मौजूद थे जैसे कि इजामपल के लिए हुआ पर एक बंगाली था पहले फिर बंगाली छोड़ दिया तो कोन है महाराष्ट्रियन आया फिर उसको घल्प करने के लिए धरवार कनाधिगा के लोग थे और आंदरा के लोग थे फिर मदरास के लोग भी थे कृिष्चन लोग थे एंगलो बरमीश एंड लोकल टमिल्स, सभी प्रकार के, सभी धर्म के लोग वहाँ पर प्रेजेंट थे ठीके, तो ये क्या दिखाता है, वहाँ पर काभी ज़ाता है एक national integration हमें देखने को मिल रहा था एक nationality का feeling आ रहा था, हुआँ पर एकता देखने को मिल रहा था और ये जो concept था, कि हमारा देश एक है, unity है यहाँ पर unity in diversity जिसको बोलते हैं, ये concept यहाँ पर देखने को मिल रहा था और बाद में यही concept, All India Radio और दूर डरसन के अलग-अलग प्रोग्राम के ज़री ये belief को promote किया गया कि देश में national unity होना चाहिए, ठीके तो ये जो belief था, national integration का, ये belief पहले से हमें Jeremy Studios के make-up department में देखने को मिल रहा था ठीके, उमिद करते हैं, आप पो ये समझ मैं होगा, ये line फिर आगे देखते हैं, इस gang of nationally integrated make-up men could turn any decent looking person into a hideous crimson huge monster with the help of truckloads of pancake and a number of other locally made potions and lotions तो ये line समझना होगा, ये जो लोग थे, ये gang of nationally integrated make-up men मतलब उपर के जितने भी लोग थे, माराश्ट्रियन और धरवार कनाडिया, आंदरा ये सब लोगों को बुला जा रहा है, gang of nationally integrated make-up men ये लोग, nationality का feelings एक साथ जूरे हुए थे, ये जो लोगों का group था ये group क्या कर सकता था, could turn any decent looking person, कोई भी एक अच्छा देखने वाला इंसान को बदल सकता था into a hideous crimson huge monster, hideous का मतलब क्या होता है ugly और huge का मतलब होता है become colored और monster का मतलब होता है राक्षस ठीए, तो एक काफी ugly दिखने वाला red color का monster के रूप में उसको convert कर देथा था, इतना make-up लगाता था उसके चेहरे पर मतलब किसी भी अच्छे दिखने वाले वैक्ति को make-up लगा लगा के उसको एक राक्षस जैसा बना देता था with help of truck loads of pancake, बहुत ज़्यदा make-up यूज करते थे, pancake आपको पता है, brand name है make-up का and a number of other locally met potions and lotions, potions का मतलब होता है any liquid mixture, और भी कही तरह के liquid mixture और lotions को मिला होला के लगाते थे और एक अच्छा दिखने वाला इंसान, एक decent looking person को convert कर देते थे into a monster, ठीक है, दिखने में monster जैसे लगने लगते थे, those were the days of mainly indoor shooting and only 5% of the film, film was shoot outdoors और उन जमानों में, film का जो shooting था, वो mainly indoor हुआ करता था, stage पे हुआ करता था, एक रूम में हुआ करता था और only 5% of the film was shot outdoors, सिफ, 100 में से सिफ, 5 फिल्मी ही ऐसे होती थे, जो outdoor में shoot होता होता था I suppose the sets and studio lights needed the girls and boys to be made to look ugly in order to look presentable in the movie तो लेखक बोलते हैं कि उन्हें ऐसा लगता था कि, कि ये जो sets है और studio light है इन सब चीजों को क्या चाहिए, कि इंसान को अगली बना दो तब ही बोलो presentable दिखेंगे movie में ठीक है कि लेखक को ऐसा लगता था कि अगर इंसान को अच्छा दिखना है movie में तो उनको पहले अगली बनाओ तब वो अच्छा दिखेंगे movie में अश्ट्रिक्ट hierarchy was maintained in the makeup department तो जो makeup department था उसमे एक hierarchy था hierarchy क्या होता है एक system होता है जिसमें members को rank किया जाता है कि सबसे top में वह member है उसके नीचे वह, उसके नीचे वह, उसके नीचे वह ऐसा system को बलते है hierarchy तो यहांब भी यह system देखने को मिल रहा था सबसे पहले इस सिस्टम में कौन था the chief makeup man सबसे टॉप में ये हुआ करता था made the chief actor and actresses ugly तो chief makeup man जो था वो जो main actor और actresses है उनका makeup करता था और उस chief makeup man के नीचे कौन आता था his senior assistant ठीक है तो senior assistant किसको makeup करता था the second hero and heroine उसको makeup करता था यहाँ पर लिखा गया है कि the chief makeup man made the chief actor and actresses ugly यह पर ugly का मतलब makeup करता था ठीक है chief makeup man का बाद आता senior assistant वो second hero heroine को makeup करता था और second senior assistant का बाद आता था आपका junior assistant वो main comedian को makeup करता था and so forth ऐसे करके और भी नीचे के लोग थे जो बागी unimportant लोगो makeup करते थे ठीक है तो उम्मीद आख करते हैं आपको hair की समझभाया होगा यहाँ पर the players who played the crowd were the responsibility of the office boy और कभी crowd का भी shoot करना परता था एक group का shooting करना परता था movie में तो group का makeup करने का जुम्दारी किस का था एक office boy का था और यह पर ब्रैकेट में लिखा गया है कि इवन दा मेकप डिपार्टमेंट आप जेमनी स्टूडियोज है आपको खुदी सुचे कि एक मेकप डिपार्टमेंट में भी एक अपना खुद का office boy था तो इसी से आप आप आइडिया लगा लिजे कि जेमनी स्टूडियोज कितना पड़ा था ठीक है यह लेखक बोलना चाहरे यहां पर तो मेकप office boy का काम क्या था कि crowd का make-up करने का काम था office boy का on the days when there was a crowd shooting you could see him mixing his paint in a giant vessel and slapping it on the crowd players तो जिस दिन जब crowd shooting होना था जब group का shooting लेना था उस दिन क्या करता था आप देख पाएंगे कि वो office boy क्या करता था एक बड़े से vessel में अपना make-up था उसका समान का paint बनाता था and slap it on the crowd players और जिकने भी जो crowd के जो लोग है उनके सब की चेहरे पर make-up के थपेरा मारता था slap करता था ठीक है मतलब make-up लगा देता था the idea was to close every pore on the surface of the face in the process of applying make-up idea क्या था कि चेहरे पर एक भी हलका सा दाग धबा नहीं होना चाहिए सब pores को सब छेद को बन कर दिना है चेहरे का he wasn't exactly a boy नाम तो उसका office भुए था लेकिन वह boy नहीं था he was in his early 40s वो लगबख 40, 41, 42 years का इंसान था वो having entered the studios years ago in the hope of becoming a star actor और a top screenwriter director और lyrics writer वो कई साल पहले studio जोइन किया था इस उमीद में जोइन किया था कि वो एक दिन आगे चल के क्या बनेगा एक बहुत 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 एक्टर बनेगा या फिर a top screenwriter बनेगा या फिर कभी चल के director बनेगा या फिर lyrics writer बनेगा इन सब सपनों को लेके वो जैमनी इस्टूडियोस को जोइन किया था कौन जोइन किया था अब आगे देखते हैं in those days I worked in a cubicle two whole sides of which were french windows तो उन दिनों में लेखक जो थे लेखका नाम क्या है अशोका मित्रन ठीक है वो एक क्यूबिकल में काम करते हैं क्यूबिकल क्या होता है एक ही रूम में अगर आप केविन जैसा बना दें घेरा हुडा करके तो आपका क्यूबिकल क्या लाएगा ठीक है तो एक चोटे से फ्रेंच विंडोज सीइंग मी सिटिंग अट मैं डेस्क टेरिंग अप निउस्पेपर स्टे इन डे आउट मोस्ट पीपल थोट आइवस दूइंग नेक्स्ट तो लोग मुझे देखते थे कि मैं अपने डेक्स पर बैटके निउस्पेपर काट रहा हूँ दिन राथ थे रहते हैं it is likely that the boss thought likewise too और ऐसा हो सकता है कि boss भी ऐसा ही सोचते हो आपको पता है boss कौन है यहाँ आपर SS वासंजी है boss वो उसके founder थे so anyone who felt I should be given some occupation would barge into my cubicle and deliver an extended lecture तो ऐसा जब भी किसी को लगता था कि मेरे को कोई काम देना चाहिए तो वो लोग जल्दी से आते थे मेरे cabin में मेरे cubicle में आते थे और delivered मतलब देते थे एक लंबा चोरा भासन देते थे कि तुम यह काम करो वो काम करो The boy in the makeup department had decided I should be enlightened on how great literary talent was being allowed to go west in a department fit only for barbers and perverts तो वो जो office boy था makeup department में उसने भी यह decide कर लिया था कि वो अपना poetry आके मुझे सुनाएगा Had decided I should be enlightened on how great literary talent was being allowed to go west वो मुझे यह बतने में भीड़ गया कि कैसे एक कितना अच्छा literary talent इस makeup department में waste हो जा रहा है और यह makeup department सिफ किसके लिए है शिफ barbers मतलब शिफ नाईयों के लिए है जो चूलूल काटे and perverts परवर्ट मतलब ऐसा इंसान जो अपने sex के opposite behave करता हो मेले तो female जाईयों करता हो उसको बोलते हैं perverts बोलते हैं कि यह makeup department सिफ ऐसे लोगों के लिए fit है मतलब बारवर्ट के लिए fit है तो उस department में एक बहुत ही great literary talent waste हो रहा था मतलब office boy अपने बारे में बोल रहा है कि मेरा talent यहां पर रहके waste हो रहा है मेरा talent इस जमने स्टूडियो में waste हो रहा है तो office boy यह अकसर बताते रहता था लेखा को Soon I was praying for crowd shooting all the time nothing short of it could save me from his epics तो तुरंथी लेखक प्रे करने लगए कि क्यों जल्दी जल्दी crowd shooting हो क्यूंकि crowd shooting है ऐसा वक था जब वो office boy busy होता था और वो crowd पे makeup लगाता था मतलब group के लोगों को makeup लगाता था और जब वो makeup लगाने बीजी होता था तब लेखक को जमर्दस्ती इसके long epics epics मतलब होता है long poems लंबे-लंबे poems सुनने से रहत मिलता था उसको ठीक है नहीं तो office boy जब भी फ्री रहता था तो वह लेखा को आकर अपना poem सुननने लगता था और यह भी सुनता था कि कैसे उसका literary talent waste हो रहा है इस जमी studios में तो इन सब आतों से वो free होने के लिए वो हमेसा प्रे करता था कि जल्दी से जल्दी crowd shooting हो ठीक है युगी crowd shooting ही ऐसा वक था जब वो रहत मैसूस करता था nothing sort of it could save me from its epics ठीक है अब आगे continue करते है in all instances of frustration you will always find the anger directed towards a single person openly or covertly and this man of the makeup department was convinced that all his voice ignominy and neglect were due to kotha mangalam subbu तो जब भी अक्सर कोई भी जब इनसान जब frustrated होता है गुसा होता है तो हम लोग हमेसा अपना गुसा एक इनसान की तरफ निकालने कोशिस करते हैं आइदर openly और covertly covertly मतलब secretly hiddenly ठीक है उपरी तोड़ से या फिर आजाने तरिके से हम लोग अपना गुसा एक इनसान पर निकालने कोशिस करते हैं और यह जो इनसान था यहाँ पर मतलब जो ओफिस वह था make-up department का उसको यह convince हो गया था वो यह मान चुका था कि उसका जितना भी वोज है जितना भी दुख है थीक है तो आपने देखा कि स्टोरी कैसे सीथ होड़ा है पहले उन्होंने जन्मी टूद्यू के बारे में बताया घाप फिर उन्होंने जन्मी अmitी के बारे में असको के बारे में बताया had a Subbu was number 2 at Germany Studios. So second important man कौन था? Germany Studios में Subbu था. First में तो कौन था? Boss होगा. Boss कौन है? SS person. ठीक है? और boss के बाद second number में इन्सान कौन था? Subbu. He could not have had a more encouraging opening in films than our grown-up makeup boy head. ठीक है? तो यह फिर दो इंसन का comparison किया गिया है. एक इंसान तो आपका है सुबू को, he could not have had a more encouraging opening in films than our grown-up make-up boy had, तो यह जो office boy था, उसको काफी अच्छा opportunity मिला था, यहाँ पर काम गड़ने का, तो ऐसा opportunity सुबू को नहीं मिला था, कैसे नहीं मिला था, देखते हैं, on the contrary, he must have had to face more uncertain and difficult times, यह जो सुबू था, उसको काफी ज़्यादा uncertain or difficult times का सामना करना पड़ा था, क्योंकि, for when he began his career, क्योंकि जब उसने अपना career सुरू किया था, सुबू ने जब अपना career सुरू किया था, there were no formally established film producing companies or studios, तो तब इंडिया में उतना ज़्यादा कोई भी अच्छा film producing company of a studio नहीं था, and even in the matter of education, और जहां तक प्रहाय लिखाई का भी सवाल है, especially formal education, मतलब जो officially school से जब लुक परते हैं, उस प्रहाय लिखाई का सवाल है, सुबू could not have had an appreciable lead over our boy, तो सुबू ज़्यादा प्रहा लिखाई नहीं था, उस office वोय के तुल्ला में, but by virtue of being born a brahmin, लेकिन उसके पास एक quality था, virtue मतलब quality, वो quality क्या था, कि वो एक brahmin था, a virtue indeed, ये quality ही था brahmin होना, क्योंकि he must have had exposure to more affluent situations, क्योंकि वो brahmin था तो उसको काफी effluent, affluent मतलब होता है rich, काफी wealthy situation में वो पलावारा होगा, उसको exposed किया होगा, मतलब उसमें वो exposed हुआ होगा, exposure मिला होगा उसको, and people, और काफी बड़े-बड़े लोगों को साथ उसका उठना बैटना होगा, तो ये उसका एक quality था, He had the ability to look cheerful at all times even after having had a hand in a flop film, तो भले ही उसका film कोई flop हो जाए, लेकिन फिल्वी वो काफी cheerful दिखता था, काफी खुश रहता था वो, He always had work for somebody, और उसके पास हमें साथ सब के लिए कुछ ना कुछ काम होता था, He could never do things on his own, क्योंकि वो खुश से अपना काम नहीं करता था, मतलब होता है मालिक ठीक है, जो में परसन होता है, वो इतना ज्यादा लोयल था, वफदार था जेमिनी स्टूडियोस के लिए, जेमिनी स्टूडियोस के तरफ की में इडेंटिफाई हिमसेल्फ वीद अच्छे से विश्वास करते थे, अपने मालिक के लिए परसुद करते थे, मतलब पुड़ा पूरी समभगी समभ भी थे जेमिनी स्टूडियोस की तरफ, he was tailor made for films tailor made मतलब perfectly suitable वो काफी ज़्यादा suitable थे films के लिए ही सुबू ऐसा लग रहा था कि वो film के लिए ही बने है here was a man who could be inspired when commanded तो कोई भी काम परता हो तो लोग इनी को डूंगते थे for example माल लिजे कि कोई ऐसा situation हुआ कि the rat fights the tigress underwater कि माल लिजे एक चूहा एक सेड़नी को एक सेड़नी के साथ पानी में यूद लडाई करता है and kills her और माल लिजे वो चूहा उस सेड़नी को मार भी देता है पानी में but takes pity on the cubs लेकिन उस चूहे को उस टगर के tigress के बच्चे पर दया जाता है and tends them lovingly और वो चूहा जो था वो cubs को अपना प्यार जताता है I don't know how to do the scene the producer उट से तो producer गोलता है कि मुझे पता नहीं ये scene कैसे करे हम ठीके and subu would come out with four ways of the rat pouring affection on its victim office spring तो तब subu आता था और वो चार तरीके बताता था जिससे वो rat अपना प्यार दिखा सकता है उस सेडनी के office spring मतलब बच्चे पर ठीके तो subu के पास ये quality था कि कितना भी difficult situation उनो उसके पास हमेशा कोई ना कोई तरीका होता था उससे deal करने का good but I am not sure it is effective enough the producer उट से फिर producer क्या बोलता था माल लिजे वो चार तरीका बताया subu's producer को तो माल लिजे वो producer को वो तरीका पसन मनी आया वो बोलता था कि good ठीक है लेकिन मुझे लिए लिए लगता है ये उतना effective होगा producer ऐसा बोला करता था और तब in a minute subu would come out with 14 more alternatives एक minute के अंदर subu क्या करता था और भी 14 अलग अलग तरीके बताता था कि आप ऐसे कर लिजे ऐसे कर लिजे तो अच्छा होगा तो इतना creativity था subu के अंदर film making must have been and was so easy with a man like subu around and if ever there was a man who gave direction and definition to Germany's studio during its golden year it was subu तो जब subu आसपास हो तो film making कितना आसान हुआ करता था ठीक है बहुत आसान होता था कोई भी काम जब subu आसपास हो और अगर कोई एक इंसान था जिसने direction and definition दिया हो Germany's studio को उसके golden years मतलब जब उसके अच्छे समय में जब Germany's studio जब फलफुल रहा था तब उसके पीछे किस का हाथ था Subu का ही हाथ था तो काफी important person है Subu उसके इनको number two भी बोला गया है Germany's studio में S.S. वासन के बाद यहीं आते हैं Subu Subu had a separate identity as a poet and though he was certainly capable of more complex and higher forms he deliberately chose to address his poetry to the masses तो Subu का एक identity भी था एक poet का रूप में मतलब Subu एक poet भी थे and though he was certainly capable of more complex and higher forms और उनका capacity था कि वो भी काफी complex और higher अच्छे-च्छे poems लिख सकते हैं लेकिन फिर भी उन्होंने deliberately मतलब जान बुझ के ऐसे poems लिखे जो masses मतलब जो लोगों को समझ में आ जाए ordinary poems वो लिखते चले गए ठीक है वो यहां पर लिखा गया है कि he deliberately chose to address his poetry to the masses जान बुझ के वो ऐसे poem लिखते गए जो ordinary common people को समझ में आने लगे तो वो काफी अच्छे poet भी थे film में अच्छे भी काम करते थे और साथ-साथ poetry भी काफी अच्छा करते थे वो his success in films overshadowed and dropped his literary achievement लेकिन वो film में इतने जाला success थे कि उनसे उनका literary achievement जो था वो धग चुका था और so his critics felt और उनके जो अलोग्चत थे उनका भी यही मानना था कि यह poetry तो अच्छा करते हैं लेकिन film में वो और भी अच्छा करते हैं तो film का success उनका poetry का success को ढग दे रहा था he composed several truly original story poems in forked referent and diction and also wrote a sprawling novel Thilana Mohanambal ठीक है तो वो उन्होंने काफी he composed several truly original story poems तो काफी अपने सब्दों में उन्होंने story poems लिखा था common भासा में और diction मतलब style of writing होता है ठीक है तो और referent का मतलब होता है a short part of a poem or song repeated ठीक है तो उन्होंने एक गाने के रूप में लिखा था story poem को काफी अच्छे से लिखा था and also wrote a sprawling sprawling मतलब काफी बड़ा detail में लिखा था एक novel उस novel का नाम था Thilana Mohanambal with dozens of very deftly aged characters और इस novel में दरजनो very deftly aged character deftly means effortlessly और aged aged का मतलब होता है आपका described काफी अच्छे से उन्होंने describe किया गया था दरजनों characters को इस novel में तो उनका poetic skills बताया जा रहा है यहां पर he quite successfully recreated the mood and manner of the devdasis in the early 20th century और उन्होंने जो devdasis जो लोग थे devdasis कौन होता है साउथ इंडिया में पहले एक लड़की हुआ करती थी जो अपना पूरा जीवन एक भगवान के वर्शिप में dedicate कर दे दी तो उस टाइब के लड़की को devdasis बोलते थे उस जवाने में यह लेकिन यह भी बैन हो चुका है ठीक है 1988 से यह बंद हो गया है देवदasis का system पहले हुआ करता था लेकिन और यह श्टूडिय आपको पता है 1950s 60s का time का पता है जा रहा है तो उन्होंने अपने writings में इस देवदasis का काफी अच्छा से पोटरे किया ठीक है he was an amazing actor और इसके साथ सब्सक्राइब काफी अच्छे अक्टर भी थे he never aspired to the lead roles वो कभी भी एसा नहीं चाते थे कि उन्हें main role मिले एक actor का role मिले but whatever subsidiary role he played in any part of the films he perform better than the supposed main players लेकिन कोई भी उन्हें चोटा मोटा role जब मिल जाता था तो वो main player से भी अच्छा role play करते थे तो यह दिखाता है कि वो काफी अच्छे अक्टर भी थे he had a genuine love for anyone he came across और कोई भी इंसान जब उनसे मिलता था तो उनके दिल में सबके लिए प्यार भड़ा हुआ था सुभू के अंदर and his house was a permanent residence for dozens of near and far relations and acquaintances और उनका घर जो था वो permanent residence हो गया था उनके सारे relatives के लिए और acquaintance परिचित लोगों के लिए मतलब कोई भी लोग आके उनके घर में राम से लरा लेते थे It seemed against Subhu's nature to be even conscious that he was feeding and supporting so many of them और यह Subhu के nature ऐसा था ही नहीं कि वो एक बार के लिए भी यह सोचे कि वो इतने सारे लोगों को खाना खिला रहे हैं free में यह वैसा वो कभी नहीं सोचते थे Subhu Such a charitable and improvident man and yet he had enemies तो ऐसा बड़े दिल वाला और improvident improvident मतलब ऐसा इंसान जो कंजूस ना हो मतलब जो freely spend करें ठीक है उसको बोलते है Improvident man तो ऐसा इंसान जो दानी हो इतना बड़ा दिल हो उसका और इस इंसान का भी enemies हो यह काफी shocking है Was it because he seemed so close and intimate with the boss क्या इसा करण यह था कि उसका enemies था enemies होने का कारण यह था कि वो boss के ज़्यादा करीब थे कि इसलिए उसके ज़्यादा enemies थे मतलब यह पर office boy का example पुला जा रहा है कि office boy को उससे दुस्मनी था तो ऐसा इंसान का दुस्मनी इससे हो तो यह भजम नहीं होता है ठीक है तो यह दुस्मनी होने का कारण क्या यह था कि वो सुभू जो था वो boss के इतना करीब थे उसलिए दुस्मनी था और was it his general demeanor that resembled a psychopath यह फिर उनका behavior ही ऐसा था demeanor का मतलब behavior उनका behavior ही ऐसा था कि वो एक चापरूस की तरह दिखते थे ठीक है psychopath का मतलब बता है जो इंसान जो दुस्टे का तारीफ करे पारफू लोग का तारीफ करे ठीक है एक favor के लिए तो उनका behavior ही ऐसा था कि एसा लगता था कि वो एक चापरूसी कर रहे ऐसा तो नहीं था क्या इसी कारण से उनको कोई hate करता था ये reason था क्या और his readiness to say nice things about everything या फिर उनसे दुस्मानी का कारण ये भी हो सकता है कि वो हर चीज के लिए कुछ अच्छा बोलते थे क्या ये reason था in any case there was this man in the makeup department who could wish who would wish the direst things for subhu the reason कोई भी हो office department में ये इनसान था मतलब जो office boy था वो wish करता था कि सबसे बुरा थिंग हो जाए subhu के साथ direct मतलब very bad things सबसे बुरा घटना घट जाए subhu के साथ ये wish करता था कौन office boy region भले ही जो भी हो ठीक है उमीद करते हैं को यहां तक clear होगा अब आगे continue करते हैं you saw subhu always with the boss but in the attendance role he was grouped under a department called the story department comprising a lawyer and an assembly of writers and poets तो भले ही subhu हमें साथ boss के साथ दिखते हो लेकिन officially मतलब attendance रोल में मतलब officially वो किस department में आते थे अब देखिए फिर आभी स्टोरी स्थ हो रहा है अभी बीच में सुभू के बारे है अब सुभू से स्टोरी स्थ हो रहा है किसे ओपर lawyer के ऊपर अब हमें lawyer के बारे में बताया जाएगा ठीक है तो lawyer को officially हम लोग क्या बोलते है legal advisor भी बोलते है हैं बट everybody refer to him as the opposite लेकिन यहाँ पर सब कोई इनको उसके विप्रीद बोलता था legal advisor ने इसको illegal advisor बोलता था ठीक है अब कैसे illegal बोलता था आप देखते हैं उस lawyer को an extremely talented actress who was also extremely temperamental once blew over on the set तो यहाँ पर एक incident share किया रहा है कि एक बार क्या हुआ कि एक बहुत ही talented actresses actress थी और वो काफी temperamental भी थी मतलब काफी moody थी बार-बार पर वो उनका दिमाग गरम हो जाता था तो वो एक बार क्या हुआ वो सेट्स पर काफी गुसे हो गई गुसा हो गई ठीक है वाल एब्रीवन इस्टूट्स इस्टन और सब कोई उसका गुसा देखके सब चौक गए थे तो तब क्या हुआ यह जो लॉयर थे लॉयर कोईटली सुच्ट ऑन दा रेकोर्डिंग कर देते हैं और जो एक्टरस थी व कि एक मेंट रुकिया आप और प्लेट बैग दा रेकोर्डिंग और जो रेकोर्डिंग किये थे उसको प्ले कर देते हैं तो एक्टरस जो थी जितने भी अपसब बुली थी प्रोडुसर के खिलाब उस मैसा नहीं था कि वो बहुत ही बुरे-बुरे सब दिस्तमाल की हो इनक्रिमिनेटिंग मतलब किसी पर आरोप लगाना कोई क्राइम के लिए या फिर अनमेंशनेबली फाउल कोई बुरा सब दिस्तमाल नहीं की थी वो एक्टरस लेकिन फिर भी जब उस एक्रेस ने अपना वोइस को फिर से सुना उस रेकोर्डिंग में तो वो इस्ट्रक डंब वो काफी आश्यरे चकित हो गई थी के चुपचब खरी हो गई वो सद्मा से सौक्ड होगी सौक्ड हो गई वो अगर्ल फ्रॉम दा कंट्री साइड वो एक्टरस थी वो एक्टरस वो आई कहां से थी रूरल एडिया से आई थी थी गाहों से आई थी वो एक्टरस और उस दिन चो उनके पहले अवगत नहीं थी वो ठीक है वो एक्टरस क्योंकि वो एक कंट्री साइड रूरल एडिया साई वही थी अपना रेकोर्डिंग सुना उनको काभी सदमा था लगया और उनके मन में घर बैठ गया ठीक है तो इसी तरीके से उस एक्टरस का पूरा केरियर था वो खातम हो गया ठीक है उन्होंने एक्टिंग करना छोड़ दिया इस तरीके से वो जो लीगल एडवाइजर था मतलब यंआ पर लॉयर को क्या ब느 ला गया था अपने देखा था जाने में पर अन्जाने में ही उन्होंने एक एक्टरस का लाइफ का एंड कर लिए था था तो यह पर बोला गया था, क्या बोला गया था, कि officially also known as legal advisor, but everybody referred to him as the opposite, सबके उनको opposite बोलता था, मतलब वो एक illegal advisor, उनको इसलिए बोलता था कि देखो उन्होंने क्या क्या, कि उन्होंने illegally recording चालू कर दिया, और एक अंजाने में ही लेगिन उन्होंने illegally तरीके से एक घटना को अ member of the department wore a uniform, a kind of uniform, khadi dhoti with a slightly oversized, clumsily, tailored white khadi shirt, the legal advisor wore pants and a tie, तो उस्टो इस्टोरी department में सबकोई का एक uniform था, और यो uniform क्या था, khadi dhoti पहनना, khadi का कप्रे का dhoti पहनना, with a slightly oversized and clumsily tailored white khadi shirt, और clumsily, मतलब carelessly, था धिला राला, और काभी बड़े साइस का shirt पहनते थे सबकोई dhoti के ऊपर, लेकिन वो जो legal advisor था, wore pants and a tie, वो pant पहनता था, tie पहनता था, and sometimes a coat, that looked like a coat of mail, और कभी-कभी तो एक coat भी पहनता था, और वो coat दिखता कैसा था, coat of mail की तरा, coat of mail क्या होता है, आ और वो अक्सर, अकेला ही दिखता था, और लाचार सा दिखता था, वो lawyer, a man of cold logic in a crowd of dreamers, और वो study department में तो सब तो poet और लेखा लोग बैठे हुए थे, और वो लोग हमेसा dream करते थे, लेकिन वो जो lawyer था, वो logical person था, उसको हर चीज में logic चाहिए होता था, तो उसलिए वो हमेस अपने आपको केला में सूस करते था, और helpless में सूस करते था, a neutral man in the assembly of Gandhiids and Khadids, तो वो neutral man था, और उस भीर में, जो हमें सभी लोग का सोच, गांदी जी से प्रेरित था, Khadid से प्रेरित था, उस भीर में वो अपने आपको एक alone और helpless में सूस करते थे, like so many of those who were close to the boss, he was allowed to produce a film, and though a lot of raw stock and pancake were used on it, not much came of the film, तो ऐसा होता है था कि जो भी जो बॉक्स से करीब होता था, उसको एक फिल्म प्रोड्यूस करने का मौका मिलता था, तो इस लोयर को भी एक फिल्म प्रोड्यूस करने का मौका मिला, लेकिन भले ही उस फिल्म में बहुत raw stock और मतलब materials और pancake use हुआ हो, make-up को आसमाने उस आपको पता है बॉस का नाम क्या है, SS Wasan, ही आपके याद रखिएगा, उन्होंने इस्टोरिक डिपार्टमेंट बन कर दिया, and this was perhaps the only instance in all human history, where a lawyer lost his job because the poets were asked to go home, और ये इतिहास में पहले बार हुआ, इंसान के इतिहास में कि, एक लोयर ने अपना जॉब खो दिया क्यूंकि पोएट्स को घर जाने के लिए बोल दिया गया था, यहाँ पर सर्काष्टिक डिमार्ग किया गया है, कि पोएट्स का काम खदम हुआ, मतलब एक लोयर का काम भी खदम हो गया साथ में, अब आगे कंटिनू करते हैं, जेमनी स्टूडियो में यह सब पोएट्स फ्रिक्वेंटली विजिट करते थे, इनलों का फेबरेट प्लेस हुआ करता था जेमनी स्टूडियो, और उन दिनों में कांग्रेस का डूल होना मतलब प्लेशन था, जाले चीज़ पर डोक लगा हुआ था, अब यह प्रोहिबिशन क्या होता है, कांग्रेस्टूल क्या होता है, फिला नहीं जानने से भी चलेगा, बाग में दिमाग लाएंगे इस पर, और जब इतना सरा प्रोहिबिशन लगा हो, तो और ऐसा मीटिंग हो जहां पर इतना च प्रोहिबिशन क्या है, तो वह ओफिस बय को छोड़के, और कुछ क्लर्क को छोड़के, जितने भी लोग थे जेमिनी स्टूडियो में, उन सब को काफी अच्छा, काफी मस्ती कर देते है वो लोग, और यही लीजर जुरूरी है, एक अच्छा प्रोहिट्री लिखने के ल वो काफी मानते थे, but beyond that, they had not the faintiest appreciation for political thought of any kind, लेकिन भले जी वो लोग खादी पहनते हो, और गांदी जी को मानते हो, लेकिन उनका political thought कहीं से भी कुछ भी लेना देना नहीं था, गांदी जी से, ठीक है, political thought किसी का भी कुछ भी नहीं था, Naturally, they were all avert to the term communism, और यह सभाई थे कि सभी लोग avert, avert मतलब dislike करना, hate करना, सभी लोगों नफरत था, communism सबसे, अभी communism क्या होता है, यह आपको पता है तो पता है, नहीं पता है तो नहीं जाने से भी चलेगा, आगे continue करते हैं, A communist was a godless man, एक communist वो इंसान होता है, जिसका कोई भगवान नहीं होता है, ठीक है, godless man होता है वो, he had no filial or conjugal love, उसको ना अपने बचों से प्यार होता है, ना अपने पतनी से या फिर पती से प्यार होता है, conjugal मतलब अपने spouse से प्यार नहीं होता है, और filial मतलब अपने son daughter से प रोक थाम नहीं होता है, ठीक है, उसको अपने parents को मारने में, अपने बच्चों को मारने में उसको कोई हलका सर्वी हिज की चाहट नहीं होता है, he was always out to cause and spread unrest, वो हमेशा घर से बाहर निकलता है, क्या करने के लिए, हर जगा unrest, मतलब अपने अपने घर से निकलता है, among innocent and ignorant people, और लोगों में वो काफी दहसत फैला के छोडता है, कौन? एक communist, ठीक है, such notions were, which prevailed everywhere else in South India at that time, also naturally floated about vaguely among the khadi clad poets of Gemini Studios, तो ये जो belief था, कि एक communist ऐसा इनसान होता है, ये belief South India में हर जगा फैला हुआ था, और यही belief Gemini Studios में भी फैला हुआ था, और Gemini Studios में थे कौन? खादी में, खादी कपरे पेने हुए poets दोख थे, तो उन पोईटों का भी यही विचार था, तो इसलिए सबको यह hate करते थे, communism सबसे, evidence of it was soon forthcoming, और इतना hate करते थे, उस hate का सबूत हमें बोचल देखने को मिलने वाला है, था, when Frank Bushman's Moral Rearmament Army, ठीक है, MRA, इसको बोलेंगे short म तो जब Frank Bushman का Moral Rearmament Army, some 200 strong, लगभग 200 लोगों का Army था वो, visited Madras, यह लोग जब Madras में आये, sometimes in 1952, 1952 के समई में, they could not have found a warmer host in India than the Gemini Studios, उनको Gemini Studios से अच्छा host नहीं मिलने वाला था, host मतलब वो इंसान जो किसी को receive करें, ठीक है, तो Gemini Studios के पास वो लोग आके रुके, कौन आके रुके, Frank Bushman का MRA, Moral Rearmament Army, someone called the group an international circus, तो लोग उन्हें international circus बुलके बुलाते थे, इन 200 लोगों का group को, जिसको MRA बोलते है, they weren't very good on the trapezy, trapezy में वो लोग उतने अच्छे नहीं थ दिखाते हैं, आप पिक्चर में देख पाड़ोंगे, उसको बुलते है trapezy, तो वो लोग इस trapezy में उतना expert नहीं थे, and their acquaintance with animals was only at the dinner table, और animals से भी वो उतना परिचीत नहीं थे, animals से सिफ वो dinner table तके परिचीत थे, मतलब वो non-ways खाते थे, बस, और उतना जार animals में वो करते अभी नहीं दिखा पाते थे, but they presented two plays in a most professional manner, लेकिन उन्होंने दो play करके दिखाया, दो नाटक करके दिखाया, काफी अच्छे तरीके से करके दिखाया, और वो दो play कौन सा था, there, Jotham Valley and the forgotten factor, ये दो play है, आप हो याद रखना है, MRN ने दो play कौन सा perform किया था, Jotham Valley and the forgotten factor, ये citizens of the city, the Gemini family of 600 saw the plays over and over again, और मदरास से कई सारे लोग तो देखी रहे था इस plays को, और इसके साथ-साथ, Jemini studios में जो 600 लोग थे, वो 600 लोग उन्होंने भी इस play को कई बार देखा, over and over again, the message of the play was usually plain and simple homilies, और वो जो play था, Jotham Valley or forgotten factor, उस plays का message काफी simple सा था, और homilies, homilies मतलब को इसे religious चीज को बारे में वो preach करते थे, ठीक है, religious संदेश देते थे, but the sets and the costumes were first rate, लेकिन वो जो जैसे set का arrangement करते थे, और जो costume पेंते थे वो काफी first rate था, अच्छा था, मदरास and the Tamil drama community were terribly impressed and for some years, almost all Tamil plays had a scene of sunrise and sunset in the manor of Jotham Valley with a bear stage, तो लिखा गया है कि, मदरास और Tamil drama community जो था, ये लोग काफी बुड़ी तरिके से impressed हो गए थे, उस दो play से, और आगे आने वाले कई सालों तक उन्होंने, जितने भी Tamil के play होते थे, उन सब play में ये scene होता था, वो scene कौन सा था, scene of sunrise and sunset in the manor of Jotham Valley, जैसा Jotham Valley में दिखाया गया था कि कैसे sunrise हो रहा ह वो scene, Tamil के सभी place में हमें देखने को मिला आगे आने वाले कई सालों में, और वो scene में क्या होता था, with a bare stage, खाली stage होता था, and a white background curtain, और पीछे में एक सफेद कलर का परदा होता था, and a tune played on a flute, और एक बासुरी में एक tune बसता था, और sunrise होता था, और sunset होता था, तो ये scene, Tamil प्ल years later, that I learned that MRA was a kind of counter movement to international communism, और कई कुछ सालों बाद लेखा को ये समझ माया है, कि वो जो MRA आया था, MRA का full firm क्या था, Moral Rearmament Army, ठीके, ये जो MRA आया था, उसका उदेश से क्या था, was a kind of counter movement to international communism, ये लोग ये संदेश देने आये थे कि international communism को वो लोग counter करने आये थे, मतलब उसको arrest में उसको रोकने आये थे, ठीके, and the big bosses of Madras like Mr. Watson, simply played into their hands, और Madras के बड़े-बड़े boss, जैसे कि Mr. Watson थे, वो simply उनक Mr. Watson को use कर लिया, अपने motive के लिए, मतलब MRA का motive क्या था, उनका motive था कि communism के खिलाफ उन्हें एक message देना था, ठीके, और ये message देने के लिए उन्होंने एक play का सारा लिया था, और वो दो play कौन से थे, Jotham Valley, और कौन से था दूसरा वाला, the forgotten factor, ये दो play के सारे उन्होंने एक message दिया था कि communism को कैसे रोका जाए, ठीके, और ये लोग उसको समझ नहीं पाए, जेमिने शिटोटोस के लोग, और वो ही बला गया यहाँ पर, कि big bosses like Mr. M. Watson simply played into their hands, वो लोग उनके हाथों के खिलाने बन गए, मतलब MRA लोगो ने इन्हें ही use कर लिया, अपना message देने के लिए I am not sure, however, that this was indeed the case, तो लेखक बोलते हैं कि मुझे नहीं लगता है कि सही माइने में ये case था, क्योंकि for the unchangeable accepts of the big bosses and their enterprises remain the same, क्योंकि मदराज के जितने भी बड़े-बड़े boss थे, और उनमें से एक boss कोन सा था, Mr. Watson, जितने भी बड़े-बड़े boss थे, और उनका जो भी enterprise था, जो भी काम था, वो same to same चलता रहा, उनके काम में कोई downfall नहीं आया, तो इसका मतलब उतना ज़्यदा effect पड़ा नहीं, ठीक है, मतलब MR वालोगे ने तो इनको use कर लिया, अपना message portray करने के लिए, लेकिन उस message से इनको कोई loss नहीं हुआ, Mr. Watson को और इनके जैसे कई bosses को, ठीक ह MR और no MR, MR हो या फिर नहीं हो, international communism हो, and no international communism हो, या फिर नहीं हो, उनके अपने business पर कोई effect नहीं पड़ा, तो वही लेकिक बोलते हैं कि मुझे नहीं लगता है, इसका effect ज़्यदा हुआ, क्योंकि उनका business ठीक ठाक चली रहा था, The staff of Gemini Studios had a nice time hosting 200 people of all hues and sizes of at least 20 nationalities, लेकिन जो भी हो, Gemini Studio का staff था, मतलब लगभग 600 लोगा group था Gemini Studio में, उन्हें काफी अच्छा समय बिताने को मौका मिला, उन 200 लोगों के साथ, जो MR के साथ आया हुआ था, और उस 200 लोगों में लगभग 20 nationalites, ठीक हैं, लगभग 20 country से लोग थ of crowd players waiting to be slapped with thick layers of makeup by the office boy in the makeup department, और ये काफी अच्छा बदला हो भी था, अक्सर क्या होता था, usually काम क्या होता था, कि crowd players को makeup लगाओ और फिर shooting करो, ये ही काम monotonous हो गया था, ठीक है, उस monotonous काम से उनको break मिला, और उन्हें काफी अच्छा quality time spent कंडे का मौका मिला, MR के साथ में, ठ a few months later, the telephone lines of the big bosses of madras burst, और इस incident के कुछ महिने बाद, फिर बड़े बड़े जो boss थे madras के, उनका फिर से telephone ring किया, and once again we at Germany studio cleared a whole shooting stage to welcome another visitor, और एक बाल फिर से, Germany studios को ही महुगा मिला, एक visitor को welcome करने का, ठीक है, और उन्हें ने अपना पूरा shooting stage को clear कर दिया, क्योंकि एक visitor आने वाले से देखे, all they said was that he was a poet from England, शिफ यहीं सब कोई बोल रहे थे की, वो एक poet है, England से आ रहे हैं, वो, the only poets from England, the simplest Gemini staff knew, और heard of, Watsworth and Tennyson, तो Gemini staff के, Gemini studio के जो staff थे, उन्हें सिफ यहीं दो poet के बादे पता था, England के, वो दो poet कौन थे, Watsworth and Tennyson, और वो लोग और कुसको नहीं जाने थ और जो लोग जो कुछ ज्यादा पढ़े लिके थे, वो लोग kids के बारे में जानते थे, Shelly के बारे में जानते थे, और Byron के बारे में जानते थे, लोग बढ़े-बढ़े poet लोग है, टीक, तो इनके बारे में कुछ ज्यादा पढ़े लिके थे, वो लोग जानते थे, and one or two might have faintly come to know of someone by the name Elliot, और एक दो कोई इंसान कोई पता होगा कि कुछ Elliot बोल के भी कोई पोई है, तो इतना ही इतना ही ग्यान था इन लोग होगा, तब सवाल था कि अब हमारे स्टुडियो में कौन आ रहा है, इं में से कौन सा पोई आ रहा है, he is not a poet, he is an editor, that's why the boss is giving him a big reception, वासन was also the editor of the popular Tamil weekly, आनन्द विकातन, तो लोग बोलते हैं कि वो poet नहीं है, वो एक editor है, आपको पता editor क्या होता है, एक संपादक जो अखवार में लिखता हो, ठीकि वो एक editor है, उसलिए boss जो है उन्हें एक बड़े reception दे रहे हैं, वासन वासन खुदी एक editor थे, एक popular Tamil weekly, उस weekly का नाम था अनन्द विकातन, ठीकिए, अनन्द विकातन के editor थे, वो वासन जी, और उसके साथ साथ जब्मी स्टुईयोस के founder भी थे, तो चुकि यह editor भी थे, तो उसलिए वो और एक editor को welcome कर रहे थे, ठीकिए, He wasn't the editor of any of the known names of British publication in Madras, फिर लिखक बोलते हैं कि, जितने भी editor को हम लोग जानते हैं, जो Madras में जितने भी British publication है, उनके editor को लोग जानते हैं, those known at the Germany studio, तो बोलते हैं कि, हम लोग तो सब editor को जानते हैं, यह कौन से editor आ रहा है, इसका तो बारे में हम लोग कभी सुने ही नहीं है, Since the top men of the Hindu were taking of the initiative, the surmise was that the poet was editor of a daily, ठीक है, तो चुकि उस पुरा जो initiative था, कि वो आएंगे वो आपर भासन देंगे, इस पुरे चीज को समाल कौन रहा था, the Hindu के top men, the Hindu जानते हैं आप अख़वारे बहुत हैं मसक भा रही है, तो इसका जो पुरा initiative था, the Hindu के लोगों ने लेकर रखा था, ठीक है, तो इसलिए यह idea था कि यह सब को यह guess कर रहे थे कि वो जो poet है वो एक editor है, एक daily का, एक daily का newspaper का editor है, but not from the Manchester Guardian or the London Times, लेकिन editor तो है, लेकिन इन दो अख़वार का editor नहीं है, that was all that even the most well informed among us knew, हमें सिफ जितना, सबसे जादा जिसको पता था, इतना ही पता था, कि तभी भी वो clear नहीं वाए कि वो poet थ लेकिन वो इन में से कोई भी नहीं है वो, तो वो poet नहीं हो तो हो सकता है, वो editor हो, क्योंकि वासन खुद भी एक editor है, तो वो एक editor का बुला रहे है, reception के लिए, लेकिन वो लोग बोलते हैं कि हम लोग इतने सारे editor को जानते है, और चुकि the Hindu के top इंसान लोग जो थे, वो लो हो तो नहीं थे, तो पता नहीं कौन थे, अभी तक क्लियर हुआ नहीं है, at last और अंत में, around 4 in the afternoon, दो पर के 4 बजे, the poet और the editor arrived, वो जो poet था या फिर editor था, वो आया, जेमी इस्टुडियो में वो आया, he was a tall man, वो एक काफी लंबा इंसान था, very English, देखने में काफी अंगरे किसी ने उसका चैरा भी कभी नहीं देखा था, battling with half a dozen pedestal fence on the shooting stage, the boss read out a long speech, और stage पे लगबग छेट हो, pedestal fence रखे हुए थे, pedestal fence क्या होता है, आप picture में देख पा रहे होंगे, इसको बलते है, pedestal fence, ठीक है, तो इसने सारे fence के बीच में, वो जो boss थे, SS वासन, उन्होंने एक ल obvious, that he too knew precious little about the poet or the editor, और ये जाहिर सी बात था कि, boss को भी उतना चैसा पता नहीं था कि, वो poet के बाड़े में उतना चैसा पता नहीं था, poet बोलो या भी editor बोलो, कभी clear नहीं था वो, the speech was all in the most general terms, but here and there, it was peppered with words like freedom and democracy, तो, जो boss में जो speech दिया, वो काफी general terms में था काफी simple सा speech था और उस speech में कहीं कहीं ये सब वोड़ा में सुनने को मिला था, वो words कोन से थे, freedom, democracy, ये सब वोड़ा में सुनने को मिला हमके speech में, किनके speech में, उस boss के speech में, और boss कोन है, S.S. वासन, then the poet spoke, उसके बाद, जब boss अपना वासन दे दिये, तो अब stage पे कौन आया, वो poet आया, poet या एधिटर, बोल दीजे, he could not have addressed a more dazed and silent audience, उस poet ने अपने life में, कभी भी इतना जादा dazed, dazed मतलब confused, और सांथ audience को कभी address नहीं किया होगा, no one knew what he was talking about, किसी को समझ बने रहा था, कि वो क्या बोल रहा है, and his accent defeated any attempt to understand what he was saying, और जो कोई भी बो कोशिस भी कर था, कि हम कुछ समझे कि वो क्या बोल रहा है, लेकिन उसका accent ही ऐसा था, बोलने का थरीका ही ऐसा था कि कोई उसको समझ नहीं पारा था, मतलब English में बोल रहा था, English भी काफी tough बोल रहा होगा, the whole thing lasted about an hour, और ये पूरा घटना एक गंटा तक चला, पूरा कारे करम एक गंटा तक चला, then the poet left, और के बाद वो poet वहाँ से चला गया, and we all dispersed in utter bafflement, और हम सभी बैचयन होके, वहाँ से उठ परे, और हातास निराज सब थे, what are we doing, और सब पूछेते ही, हम लोग कर क्या रहे है, what are we doing, हम लोग क्या रहे है, what is an English poet doing in a film studio, which makes Tamil films for the simplest sort of people, एक studio, वो studio जैसमें Tamil films बनता हो, ordinary people के लिए उस studio में एक English poet का क्या काम, people whose lives least afforded them the possibility of cultivating a taste for English poetry, और वो जो people थे, उनका life ऐसा था कि वो कभी अफोर ही नहीं कर सकते थे, कि वो एक English poetry को समझे, या फिर उसका लुपत उठाए, the poet looked pretty baffled too, और जो poet जो था, जिसने भासन दिया था के, जो England आया हुआ था, वो poet भी काफी confused थ for he too must have felt the sheer incongruity of his talk, about the thrills and travels of an English poet, क्योंकि, incongruity का मतलब बोता है, जो यहाँ पे fit ना हो, unsuitable, ठीक है, क्योंकि वो English poetry भी खुद भी मैसूस किया हुगा कि, incongruity का मतलब होता है, incompatibility, क्योंकि, खुद भी सोचाओ कि, हम कहां पर आ गए भासन देने के लिए, about his talk, about the thrills and travels of an English poet, travels का मतलब होता है, efforts, ठीक है, उसने क्या-क्या, उसने अमने life में किया है, यह सब बात बताया है, वहाँ पर लेगिन, उस सुचा कि, यह सब बात क्या ब था, क्यों आया था, क्या बोला, वो एकी मिस्ट्री सा बन के दा गिया, कोई उस मिस्ट्री को कोई समझ नहीं पाया, ठीक है, क्या हुआ नहीं हुआ, किसी को क्लिए नहीं था है, यहाँ पर, the great prose writers of the world may not admit it, but my conviction grows stronger day after day, that prose writing is not and cannot be the truest pursuit of a genius, कापी लंबा sentence है, इसका मतलब फि नहीं है, but my conviction grows stronger day after day, लेकिन जो लेखक है, असो का मित्रन जी है, उनका जो यह feeling है कि, वो feeling दिन पर दिन और strong होते जा रहा है, वो feeling क्या है, वो feeling यह है कि, that prose writing is not and cannot be the truest pursuit of a genius, कि यह जो story writing जो है, वो पहले भी नहीं था और अभी भी नहीं होगा, एक genius का का काम, मतलब एक genius के लिए story writing चीज नहीं है, story writing किसके कैसे लोगों के लिए है, it is for the patient, ऐसे लोगों के लिए है, जो काफी धहरेवान हो, persistent हो, persevering हो, drudge with a heart, so shrunken than nothing can break it, ऐसे इंसान के लिए है prose writing, जो patient हो, persistent हो, persevering हो, persevering का मतलब होता है, जो बार बार कोशिश करे, ठीक है, फिर होने के बाद भ और dress का मतलब होता है, a person made to do hard manual work, ठीक है, ऐसे इंसान के लिए है, जो कोई भी छोटा काम कर ले, उसको बेजयती, कितना भी बेजयती कर लो, लेकिन वो फिर भी अपने काम में ना रुके, ठीक है, ऐसे इंसान के लिए है prose writing, और उसका दिल इतना मजबूत होना चाहिए, shrunken मतलब सिकुरा हुआ होना चोटा होना चाहिए, that nothing can break it, कोई उसको तोड़ ना पाए, दिल कठोर होना चाहिए उसका, जो prose writing करता हो, rejection slips don't mean a thing to him, ऐसे इंसान के लिए है, जिसके लिए, अगर कोई reject भी करते, तो उसके लिए कुछ फरक ना पड़े उसको, ठीक है, he at once says about making a fresh copy of the long prose piece and sends it to another editor, enclosing postage for the return of the manuscript, काफी अच्छा line है यह, बोला गया है कि, prose writing ऐसे इंसान के लिए है, जो, जो, उसको कोई अगर reject भी कर दे, तो उसके लिए ज्यादा वो दिल में दुख ना मनाए, ठीक है, और वो क्या करे, तुरंत ही उसको एक और fresh copy, एक बड़ा सा story का, prose piece क प्रोज मतलब story ठीक है, एक बड़ा सा story का, fresh copy लिखना चाहिए उसे, और उसको send करना चाहिए, किसी दूसरे editor पास, मतलब एक editor ने उसका story को reject कर दिया, तो तुरंत ही उसको एक नया fresh copy लिखके, एक दूसरे editor को send करना चाहिए, और send करते वक्त, उसमें postage, आपको पता है कि prose writing करना चाहता है, तो, दूसलिए हमें बुला के आए कि, prose writing is not and cannot be the truest pursuit of genius, तो यह जो writer का feeling है, कि एक genius लोग के लिए नहीं है prose writing, यह ऐसे लोग के लिए है, जो patient है, persistent है, persevering है, जिसका heart shrunken हो, और reaction slip से उनको कोई फड़कना परे, और वो तुरंत ही, एक fresh copy भेजे एक दूसर यह feeling उनका दिनपर्दिंग strong होते जा रहा था, it was for such people that The Hindu had published a tiny announcement in an insignificant corner of an unimportant page, a short story contest organized by a British periodical by the name The Encounter, और ऐसे ही लोग के लिए एक बार The Hindu अखवार में एक announcement सपा था, एक insignificant corner में of an unimportant page, एक काफी unimportant जा पेज था अखवार में, उस पेज में, एक कोने में, एक advertisement सभा हुआ था, क्या था उस advertisement, लिखा था कि, एक short story contest होने वाला है, और उस contest organized कोन कर रहा है, एक British periodical by the name The Encounter, The Encounter नाम का एक periodical था, periodical मतला होता है, एक magazine जो regularly produced हो, साबता एक magazine होता होगा, ठीके, तो Encounter नाम का एक magazine periodical था, वो एक contest organized कर रहा है, और उस contest में करना क्या था, एक short story लिखना था, ठीके, तो ऐसे लोगों के लिए एक contest निकला हुआ था, Of course, The Encounter wasn't a known commodity among the Gemini Literacy, तो Gemini Studios में जितने भी poets और लेखक लोग जो थे, उनके लिए ये जो नाम था The Encounter, उनसे वो लोग प्रचित नहीं थे, कुछी को पता नहीं था कि The Encounter क्या है, I wanted to get an idea of the periodical before I spent a considerable sum in postage, sending a manuscript, तो जो हमारे लेखा के आशो का मितरन, वो भी क्या किये, पहले इस periodical के बारे में जाने का कोशिस किये, क्योंकि जब वो अपना short story को भेजेंगे, तो उसको भेजने के लिए कुछ तो पोस्टेज लगाना होगा, पैसा लगाना होगा, तो सु short story contest, तो उस contest में लेखा कोभी भाग लेने जा रहे थे, अशो का मितरन जी, तो वो बलते है कि भाग लेने से पहले, मतलब story send करने से पहले, उन्हें कुछ idea चाहिए था इस the encounter के बारे में, मतलब ये कैसा है, क्या नहीं है, ये चीज़ वो पता करने के लिए सोचे, to England, in those days, the British Council Library had an entrance with no long winded signboards and notices, to make you feel you were sneaking into a forbidden area, और उन दिनों में, British Council Library जो था, मतलब जो मदरास में था लाइबरेरी, उस लाइबरेटी में, कोई भी signboard ये पी notice नहीं चपा हुआ था, क्योंकि ये signboard और notice अक्सर ये feeling दिलाते हैं आपको कि, आप एक forbidden area में आप प्रवेस कर र हैं, तो ये signboard और notice नहीं था, तो लेखा काफी freely उस library में जाते हैं, and there were copies of the encounter lying about in various degrees of freshness, और देखते हैं कि, वहाँ पर the encounter का, ये तो magazine था, प्रियोडिकल था, उस प्रियोडिकल का अलग-लग fresh-fresh copy पढ़ा हुआ है, almost untouched by readers, और कोई भी reader उस magazine को पढ़ता नहीं था, उतना, when I read the editor name, और जब मैंने उस editor का नाम परा, उस magazine का editor का नाम परा, I heard a bell ringing in my shrunken heart, तभी मेरे दिल में ए घंटी वजा, it was the poet who had visited the Gemini studio, उस editor का नाम वही था, जो उस poet का नाम था, जिसने Gemini studio को विजिट किया था, वही poet जो England साया हुआ था, आको याद है, ठीक है, जिसका भासन को को ही समझनी पाया था, वही poet इस दो यह जो प्रियोडिकल है था, इस प्रियोडिकल का editor था, वो poet, I felt like I had found a lost, long lost brother and I sang as I sealed the envelope and wrote out his address, तो लेखा को ऐसा feeling आया है कि जैसा Indian film में हमें देखने को मिलता है, कि दो बिचरे हुए भाई आपस में जब मिलते हैं और एक आना बसता है तो लेखा को भी वैसा feeling आया था कि कुछ खोया हुआ चीज मिल गया ठीक है, और वो story लिखके involvement में डालते हैं और इसको seal कर देते हैं, और address लिखके भेज देते हैं England में, ठीक है, यह story को, contest में participate करने के लिए भेज देते हैं, participate करी लेते हैं मतलब, I felt that he too would be singing the same song at the same time, और लेखक यह feel करते हैं कि हो सकता है, वो भी यही गाना का रहे हो, मतलब जैसा Indian film में देखने हो को मिलता है, वो ही लिखा गया है, कि long lost brothers of Indian films discover each other by singing the same song in the first reel and in the final reel of the film, कि अक्सर film में देखा गया है कि शुरुआत में क्या होता है, कि दो भाई बिचार जाते हैं, तब एक गाना बसता है, और last में, जब दोनों भाई की गाना का रहे होते हैं, तो दोनों पैसान जाते हैं, तुम मेरे भाई हो, तुमको यह गाना कैसे पता, तुमको यह गाना कैसे पता, ठीक है, इस तो गाने से अपने आपको पैसान लेते हैं, तो वो यह बोल रहा है कि यहां भी पैस एडिटर थे, The Encounter के, और यही वो English poet थे, जो विजिट किये थे Gemini Studios को, और इनका ही भासन कोई समझ नहीं पाया था. And years later, और कई सालो बाद, when I was out of Gemini Studios, जब मैंने Gemini Studios को छोड़ दिया था, वापे काम करना बन कर दिया था, लिखक ने, I had much time, but not much money. मेरे पास समय तो काफी था, लेकिन मेरे पास पैसा नहीं था. Anything at a reduced price attracted my attention. और कोईबी चीज जिस पर discount मिल रहा हो, कम दाम का हो, वो चीज मेरा ध्यान खिसता था. On the footpath in the front of the Madras Mount, road post office, there was a pile of brand new books for 50 पैसा each. तो वो देखते हैं कि इस post office के सामने footpath पे एक pile, एक धेर पड़ा हुआ है, नहीं बुक का, और हर एक बुक का आदाम 50 पैसा था, 50 पैसा. Actually, there were copies of the same book, an elegant paperback of American origin. तो वो जो धेर था, एक pile था, बुक का, वो सब बुक एक ही बुक का copy था, और वो American origin का paperback. Paperback क्या होता है, ऐसा बुक जिसमें cover soft हो, ठीक है, दो type का book होता है, एक hard cover, एक होता है paperback, ठीक है, hard cover मतलब उपर में बहुत ही hard cover होता है उपर में. और नर्मली जो अमनों का book मिलता है, आपका जो English का book है flamingo, उसको अमनों बोलेंगे paperback, ठीक है. तो वो paperback, अच्छा quality का था, American origin का था, American paper था वो, special low-priced student edition in connection with the 50th anniversary of the Russian Revolution. चुकि Russian Revolution का 50 साल हो गया था, तो उसलिए student edition था वो, और काफी कमदा में वो बिख रहा था वो. I paid 50 पैसा and picked up a copy of the book, तो लेखक ने 50 पैसा पे किया और वो book खरीद लिया, और वो बुक का नाम क्या था, The God That Failed, काफी famous book है ये, book का नाम आप याद रखेगा, The God That Failed. Six eminent men of letters in six separate asses described their journeys into communism and their disillusioned return, तो six बहुत ही famous famous persons, men of letters, men of letters का मतला होता है educated person, तो six educated persons in six separate asses, छे हो लोगों ने, छे ऐसे लिखा हुआ था, और छे ऐसे में describe क्या हुआ था, कि उन्होंने कैसे communism में पहले entry किया, और फिर उन्होंने कैसे वहां से return किया, ठीक है, मतलब communism का अच्छा समझ कि वो लोग पहले उसको communism को follow किये, और फिर बाद में वो, देखे कि communism काफी बु राइड, रिचाड राइड, इगनेजियो, सिलोने, ओर्थर, कोष्टलर, लुईस फिशर, एन स्टेफन स्पेंडर, तो उनमें से एक था हमारा स्टेफन स्पेंडर भी थे, ठीक है इनको आप पर चानते हैं, यह The Encounter के editor है, और लुईस फिशर को भी आप जानते होंगे, The Stephen Spender, फिर बलते Stephen Spender, suddenly the book assumed tremendous significance, तो जैसे ही लिखक ने यह जो नाम पढ़ा Stephen Spender, यह नाम पढ़ते ही लिखक के अंदर काफी ज्यादा उस book का value बढ़ गिया, ठीक है, तो क्योंकि जाना पैचाना लोग उसने लिखा हुआ था उस book को, Stephen Spender, the poet who had visited Germany Studios, बलाए कि यह वही Stephen Spender है, जिसने जिमनी स्टुडियो को विजीट किया था, और यही Stephen Spender, the encounter का editor भी है, और the encounter ने ही एक short story context निकाला था, जिसमें लिखक ने भी participate किया था, In a moment I felt a dark chamber of my mind lit up by a hazy illumination, और कुछी चानों में मेरा जो दिमाग था, जिसमें जो काला पन चाया हुआ था, उस काले पन में एक hazy illumination, एक हलका सा light आया, मतलब दिमाग में कुछ अच्छा एनर्जी आया, The reaction to Stephen Spender at Jimny studio was no longer a mystery, अब लिखको समझ में आया कि Stephen Spender के तरफ जो लोगों का reaction था, वो एक mystery नहीं रहा, वो mystery सुलज गया था, लोगों को समझ में आगया कि क्यों लोगों ने उनका भासन नहीं समझ पाए थे, ठीक है, क्यों का भासन समझ नहीं पाए थे, क्योंकि वो लोग क्यों आये थे, वहाँ पे, Stephen Spender visit क्यों किये थे, Jimny studio, इसका कारण ये था, कि ये लोग भी तो, क्या किस्छी से पिरी थे, पहले लोग क्मुनिजम में एंटर किये थे, फिर लोग महां से फिर वापस आये, ठीक है, और South India के लोग भी जदा क्मुनिजम को हेट करते थे, तो तुनों का फिलिंग या में मिल रहा था, ठीक है, तो, इसी चिसको और प्रमोट करने के लिए Stephen Spender आई हुए थे, Jimny studio में, तो वही अब बोलने के लिखा को आप समझ पाया है कि वो एक मिस्ट्री नहीं था, the boss of the Jimny studios may not have much to do with Spender's poetry, but not with his God that failed, तो Jimny studio के जो boss थे, S.S. वासन जी, उनका कोई लेना दिना नहीं था, Stephen Spender के poetry से, लेकिन उनका लेना दिना था, उस book से, जिस book का नाम था, God that failed, मतलब क्यो उन लोगोंने follow किया, फिर कैसे उसको छोड़ा, मतलब communism का disadvantage बताया था, उस book में, और South India में भी, और South India के लोग, उसमें से, S.S. वासन जी भी थे, उनका भी feeling यहीं था, कि communism एक अचा चीज नहीं है, तो दोनों का ही feeling यहाँ पर मिल रहा था, वहीं वहाँ पर बोला गिया ह कि boss को लेना देना नहीं था, Stephenie Spinner के poetry से, लेकिन उसको लेना देना था, उनके book से, जिसका नाम है, The God That Failed, कि उस book के जड़िये, दोनों का feeling मैच हो रहा था, दोनों का ही, मतलब, hatred था, communism की तरफ, ठीक है, तो यही है फिर यह story, उमीद करते हैं, आपको समझ माया होगा यह story तो दोस्तों कैसा लाग अपास का वेडियो, उमीद करते हैं, आप इसको enjoy कियो होंगे, और आपको काफी अच्छे से समझ माया होगा, तो ऐसे हम लोग मिलते रहेंगे, आज से class को यहीं पर रोकते हैं, हम लोग ऐसे ही मिलते रहेंगे, और भी नए-ने chapters के साथ, और एक ज ज़रूर चेक कर लीजेगा, आपको ज़रूर वहाँ से कुछ फायदा पहुचेगा, तो यही सब बात है, तो आप लोग ऐसे ही मिलते रहेंगे, तब तक के लिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.